हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kotwani's Kitchen में। तो आज की रेसिपी है समर स्पेशल कच्चे आम की खट्टे वाली dal, क्योंकि आजकल गर्मियों का मौसम है, मार्केट में इजीली कच्चे आम अवेलेबल है, तो कच्चे आम की खट्टी वाली dal बनाते हैं। तो रेसिपी स्टार्ट करने के पहले अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि फ्यूचर में आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तो आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। कच्चे आम की खट्टी dal बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 1 कप तुअर की dal ली है। इस तुअर की dal को मैं 2 से 3 बार अच्छे से पानी से धो के इसे बॉईल कर लूँगी। तो मैंने यहाँ पे 1.5 ग्लास पानी लिया है, 1.5 ग्लास। अब मैं इसे 3 से 4 विजिल दिला के इसे जो है पका लूँगी। तो देखिए हमारी dal जो है पक चुकी है। तो अब हम इसे चेक कर लेते हैं। ये काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। अब मैं इसे पानी डाल के मैशर से मैश करके इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो सेट कर लूँगी। अब इस dal का हम तड़का तैयार करेंगे। तो तड़का देने के लिए मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई में 1 बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे तेल डाला हुआ है और जैसे ही हमारा तेल गर्म होगा मैं इसमें डालूंगी 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच राई और कुटी हुई लहसुन। मैंने यहाँ पे लगभग 6 से 8 कली लहसुन की ली है। जैसे ही लहसुन अच्छी गुलाबी हो जाएगी तब तक हमें इसे फ्राई करना है। तो देखिए लहसुन जो है अच्छी गुलाबी हो गई। तो अब मैंने इसमें डाले कुछ कड़ी पत्ते। अब मैंने इसमें डाला एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक काट के। अब इस प्याज को भी हमें लाइट ब्राउन होते तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो देखिए प्याज का भी जो कलर है काफ़ी हद तक चेंज हो चुका है। अब मैं यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का कच्चा आम ले रही हूँ जिसे मैंने ऐसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके रखा है, तो वो मैंने इसमें ऐड कर दिया। अब इसे अच्छे से प्याज के साथ मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें डालूंगी कुछ मसाले। तो मैंने सबसे पहले यहाँ पे डाला नमक स्वाद अनुसार। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 1 टीस्पून हल्दी और हाफ टी स्पून मैंने इसमें डाला लाल मिर्च का पाउडर। मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसे स्लो फ्लेम पे लिड लगा के थोड़ा पका लूँगी, क्योंकि ये कच्चा आम है तो इसे हमें अच्छे से थोड़ा पकाना है। तो देखिए 2 मिनट के बाद हम इसे चेक करते हैं तो आम जो है अच्छे से पक चुका है। अब ये आपकी चॉइस है, आप चाहें तो इसके जो छोटे-छोटे चंक्स है, छोटे-छोटे पीस है, उसको ऐसे ही रखिए, और अगर आप चाहें तो इसे अच्छे से मैश भी कर सकते हैं। आप इसे आधा मैश करके आधे पीसेस छोड़ भी सकते हैं। जब ये छोटे पीसेस आते हैं dal में खाने में एक एक बाइट में बहुत ही अच्छे लगते हैं टैंगी से। तो इसे मैश करने के बाद अब मैं इसमें उबली हुई dal मिक्स कर दूंगी। इस dal को हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे सभी मसालों के साथ और 2-3 उबाल दिलाएंगे। तो जैसे ही dal में अच्छे से उबाल आने लगेगा मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा पानी। पानी आप अपने हिसाब से इसमें कम या ज़्यादा डाल सकते हैं।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो तैयार है हमारी खट्टी dal. अब हम इसे लगाएंगे डबल तड़का। तो आइए पहले इसे मैं सर्विंग बाउल में जो है सर्व कर लेती हूँ। तो सर्विंग बाउल में डालने के बाद मैं इसके ऊपर से जो है तड़का लगाऊंगी। तो तड़का लगाने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा पहले डाला हरा धनिया बारीक कटा हुआ। अब मैंने यहाँ पे तड़का पैन रख लिया। तड़का पैन में मैंने डाले दो टेबलस्पून तेल। तेल जैसे ही गर्म होता है मैं इसमें डाला एक आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच राई और क्वार्टर टी स्पून मैंने इसमें डाला है Hing. Hing का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है dal में। अब मैं इसमें डालूंगी कड़ी पत्ते और थोड़ी सी लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च अगर है तो आप डालिए, वरना मत डालिए। और उसके ऊपर मैंने थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाल के इसके ऊपर जो है तड़का दे दिया। देखिए तड़का डालने के बाद dal का कितना प्यारा लुक आ रहा है और टेस्ट भी इन्हेंस हो जाता है। तो इस तरीके से खट्टी dal बनाइए और खाइए और आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.